नमस्कार दोस्तों, Hindipedia चैनल में आपका एक बार फिर से अभिनंदन। आज हम सभी आधुनिक काल से संबंधित प्रश्नोत्तरी को लेकर आगे बढ़ेंगे। आधुनिक काल के ऐसे प्रश्न जो परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों, एक बार सब्सक्राइब जरूर करें, इससे हमारा मनोबल बहुत बढ़ता है। आइए आगे बढ़ते हैं आज के प्रश्नोत्तरी में आधुनिक काल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ जो परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। अभी तक हमने जितनी भी प्रश्नोत्तरी दी है वह सब महत्वपूर्ण हैं, परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं जो लगातार पूछे जा रहे हैं। ऐसे प्रश्नों का संग्रह लेकर उपस्थित होते हैं। तो आज के प्रश्नोत्तरी में जिन प्रश्नों के बारे में बात करेंगे वो आधुनिक काल भारतेंदु युग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। पहला प्रश्न आज का है, इनमें से आधुनिक काल का प्रारंभ कब से माना गया? अब यहाँ पूछा गया है कि आधुनिक काल का प्रारंभ कब से माना गया? 1800 ईस्वी से, 1843 ईस्वी से, 1850 ईस्वी से, 1857 ईस्वी से। तो आप सभी को पता है कि आधुनिक काल का समय कब से माना गया। तो सही विकल्प आपके सामने है 1857 ईस्वी से आधुनिक काल का प्रारंभ माना गया। 1857 ईस्वी से आधुनिक काल का प्रारंभ माना गया। तो सही विकल्प आप लगा लेंगे, अपना उत्तर सही कर लेंगे 1857। इस तरह से आप अपना सही उत्तर करेंगे 1857। चलिए आज के अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, चंद छंद वर्णन की महिमा एक रचना है जो चंद्रबरदाई की है, कवि गंग की है, लाल कवि की है या सूरत मिश्र की है। ये चार रचनाकार दिए गए हैं। इन चार रचनाकारों में किसकी रचना है चंद छंद बरतन वर्णन की महिमा? वर्णन शब्द है, यहाँ पे शब्दों का हेर फेर होता रहता है, शब्दों के हेर फेर पर ध्यान देना है। कभी रचनाएं पूछी जाती, हमें लगता कि इस कवि की है, लेकिन उस कवि के स्थान पर वह दूसरी रचना रहती है। तो यहाँ जो चंद छंद वर्णन की महिमा है, इसको आप सही उत्तर लगाना चाहेंगे तो सही उत्तर आपको मिल गया है। उत्तर ब आप लगा लीजिए, सही उत्तर है चंद छंद वर्णन की महिमा गंग कवि की रचना है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न है, भाषा योग वशिष्ठ के रचयिता का नाम बताइए। गंग, गोकुलदास, नाभादास, राम प्रसाद निरंजनी। अब भाषा योग वशिष्ठ है रचना, इसके कौन रचनाकार हैं? तो चार विकल्प जो आपको दिए हैं इसमें से आप सही उत्तर अपना लगा लीजिए, राम प्रसाद निरंजनी। तो द विकल्प आपका सही है, सही उत्तर कर लीजिए द राम प्रसाद निरंजनी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न है, प्रेम सागर की रचना किस लेखक ने हिंदी में की थी? प्रेम सागर की रचना किस लेखक ने हिंदी में की थी? लल्लू लाल ने, सदा सुखलाल ने, इंसा अल्लाह खां ने, सदल मिश्र ने। अब यहाँ प्रेम सागर की बात की जा रही है तो प्रेम सागर आप तुरंत समझ गए होंगे किसकी रचना है। तो लल्लू लाल अर्थात लाल बिहारी लाल, लाल शब्द कृष्ण के लिए कहा जाता है और कृष्ण प्रेम के लिए बहुत प्रसिद्ध है, प्रेम के सागर माने जाते हैं। यहाँ इससे आप बना लेंगे कि प्रेम सागर लल्लू लाल ने लिखा है। सही विकल्प आपका हो जाएगा लल्लू लाल। चलिए आज के अगले प्रश्न पर चलते हैं। भाषा योग वशिष्ठ का रचना काल इनमें से क्या है? अब भाषा योग वशिष्ठ जो रचना है उसका रचना काल पूछा गया है। पंद्रहवीं सदी, सोलहवीं सदी, सत्रहवीं सदी या अठारहवीं सदी, इस तरह से कौन सी सदी है? तो आपको सही विकल्प मिल गया है। सही विकल्प है भाषा योग वशिष्ठ जो है अठारहवीं सदी में लिखा गया है। तो सही विकल्प आप द विकल्प अपना सही कर लेंगे, द विकल्प अठारहवीं सदी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, उदयभान चरित किस रचना का दूसरा नाम है? प्रेम सागर का, सुख सागर का, रानी केतकी की कहानी का, नासिकेतोपाख्यान का। यहाँ जो चार रचनाएं दी गई हैं इसमें से उदयभान चरित किसका नाम है? तो उदयभान चरित रानी केतकी की कहानी को कहा गया है। रानी केतकी की कहानी इंसा अल्लाह खां ने लिखा है, इंसा अल्लाह खां। नासिकेतोपाख्यान सदा सुखलाल ने लिखा है। सुख सागर, सुख सागर और प्रेम सागर, प्रेम सागर के बारे में अभी आपने जान गए हैं किसने लिखा है, प्रेम सागर को लिखा है। तो इस तरह से चार प्रश्न यहाँ बन सकते हैं। ये चारों प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। चलिए आज के अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न है, नासिकेतोपाख्यान के रचयिता का नाम बताइए। अभी आप समझ गए हैं, नासिकेतोपाख्यान के रचयिता सदल मिश्र जी हैं। सही विकल्प आपका अ हो जाएगा। अ विकल्प अपना सही कर लीजिए, सही लगा लीजिए, याद करते चलिए। आपको अगर वीडियो से संबंधित कोई भी समस्या है, वीडियो में कोई बात आपको समझ में नहीं आती है या आपको लगता है कोई गलती हुई है, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। गलती का सुधार किया जाएगा, आपको सही उत्तर देने का प्रयास सदैव रहेगा। यदि आपको लगता है कोई गलती है तो आप ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। आपका कमेंट हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए आप कमेंट ज़रूर किया करें। इनमें से मुंशी सदा सुखलाल, अगला प्रश्न आप चलते हैं आज के। इनमें से मुंशी सदा सुखलाल नियाज की रचना कौन सी है? नासिकेतोपाख्यान है, सुख सागर है, प्रेम सागर है, भाग्यवती है। तो चारे रचनाएं जो दी गई हैं इनमें से एक सदा सुखलाल नियाज की रचना है। इनमें से सदा सुखलाल नियाज की रचना जो है वह क्या है? सुख सागर है। अभी ऊपर विकल्प में आया था सुख सागर किसकी रचना है, तो सदा सुखलाल नियाज की रचना है सुख सागर। आ, अपना विकल्प ब विकल्प सही कर लेंगे। सदा सुखलाल नियाज की रचना सुख सागर है। आज का बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है। इसमें से फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता से कौन कौन काम नहीं करता था? तो फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में कौन काम नहीं करता था? अब यह प्रश्न कई तरीके से पूछा जाता है। कभी पूछा जाता है फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई, फोर्ट विलियम कॉलेज के संस्थापक कौन थे, या फोर्ट विलियम कॉलेज में कौन काम नहीं करता था। इस प्रश्न को अगर आपने तैयार कर लिया तो परीक्षा के लिए समझिए एक प्रश्न आपका तैयार हो गया। एक प्रश्न तैयार होकर आप मेरिट में बन सकते हैं, क्योंकि जब एक नंबर आपको कम मिलता है तो वह बहुत ही दर्दनाक होता है कि एक नंबर से आपका रह गया। आशा है यह प्रश्न आप फिक्स कर लेंगे कि ये आता ही है। TGT हो, PGT हो, नेट हो, जीआईसी प्रवक्ता हो, इन जगहों पर तो अवश्य ही आता है। इसको आप सदैव याद रखेंगे। इनमें से फोर्ट विलियम कॉलेज के में काम कौन नहीं करता था? तो जॉन गिलक्राइस्ट, सदल मिश्र, लल्लू लाल, इंसा अल्लाह खा। आपको सही विकल्प मिल गया है। रानी केतकी की कहानी या उदयभान चरित के रचयिता उदयभान चरित के रचयिता, रानी केतकी की कहानी के रचनाकार इंसा अल्लाह खा फोर्ट विलियम कॉलेज में काम नहीं करते थे। तो आपको सही विकल्प मिल गया है, द उत्तर अपना सही कर लीजिए, द। चलिए अगले प्रश्न पर चलते। आज का अगला प्रश्न जो है, इनमें से कौन सी रचना लल्लू लाल की नहीं है? अब लल्लू लाल की रचना कौन सी नहीं है? सिंहासन बत्तीसी, बैताल पचीसी, शकुंतला नाटक, भंडोवर का वर्णन, मंडोवर का वर्णन लिखा है यह। तो मंडोवर का वर्णन जो है, इनमें से लल्लू लाल की रचना कौन सी नहीं है? तो आप सही विकल्प देख पाएंगे, मंडोवर का वर्णन जो है लल्लू लाल की रचना नहीं है। उपरोक्त तीनों लल्लू लाल की रचनाएं हैं, तो आपका द विकल्प यहाँ भी सही हो जाएगा, मंडोवर का वर्णन लल्लू लाल की रचना नहीं है। अगला प्रश्न आज का जो होगा, लल्लू लाल जी कहाँ के निवासी थे? यह प्रश्न आज के ट्रेड में आ गया है। लल्लू लाल के बारे में, देव के बारे में, एक लेखक के बारे में पूछा जाता है कि यह कहाँ के निवासी थे। हमें लेखकों के वास स्थान को भी जानना है, जो प्रसिद्ध आधुनिक काल के लेखक हैं या रीत काल के प्रसिद्ध लेखक हैं, इनके निवास स्थान को भी ध्यान में रखना है। एक प्रश्न पूछा ही जाता है, कभी रीत काल से पूछा जाता है, कभी आधुनिक काल से। आज आधुनिक काल के प्रश्न हम लेकर आए हैं। रीत काल में देव के बारे में पढ़ा चुके हैं या उस पर प्रैक्टिस सेट आपको दे चुके हैं। आज के प्रैक्टिस सेट में हम आधुनिक काल के जो प्रश्न लेकर आए, इसमें यह प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। तो लल्लू लाल कहाँ के निवासी थे? तो आप समझ गए होंगे लल्लू लाल किसके आसपास। यहाँ देखिए, आगरा है, कलकत्ता है, बनारस है, दिल्ली है। तो लाल लाल कौन कहे जाते हैं? मेरे तेरो लाल मेरे माखन खायो, लाल शब्द यूज किया जाता है भगवान कृष्ण के लिए। और भगवान कृष्ण कहाँ थे? इसमें से अगर विकल्प आप देखें तो आगरा के नज़दीक थे, मथुरा से थे। तो आगरा आप सही कह सकते हैं, लल्लू लाल जी आगरा के निवासी थे। आपका सही विकल्प अ हो जाएगा, अ विकल्प लगा लीजिए। अगला प्रश्न है, आधुनिक काल के लिए इनमें से कौन सा नाम नहीं दिया गया? आधुनिक काल के लिए इनमें से कौन सा नाम नहीं दिया गया? अब यहाँ पूछा गया है कि आधुनिक काल के जो नाम दिए गए हैं उसमें से कौन सा नाम आधुनिक काल का नहीं माना गया है? वर्तमान काल, गद्य काल, सामयिक काल, आधुनिक काल। तो आपको सही विकल्प मिल गया है। वर्तमान काल तो कहा गया है, गद्य काल भी कहा गया आधुनिक काल को, और आधुनिक काल भी कहा गया। आपको यहाँ देखने में मिल गया कि स विकल्प आपका सही नहीं हो रहा है। आधुनिक काल का नाम सामयिक काल नहीं दिया गया, सामयिक काल नहीं दिया गया। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। मुंशी सदा सुखलाल कहाँ के निवासी थे? अभी देखिए, पूछा गया था लल्लू लाल कहाँ के निवासी थे। अब पूछा जा रहा है मुंशी सदा सुखलाल कहाँ के निवासी थे। आपको इसके चार विकल्प पर ध्यान देना है। चार विकल्प पर ध्यान दीजिए, आगरा, दिल्ली, कलकत्ता, बनारस। अब सदा सुखी कौन रहता है? जो शासक बन जाता है दिल्ली का, दिल्ली का शासक बन जाता है, सेंटर में, केंद्र में शासन करने लगता है, सबसे सुखी माना जाता है। तो दिल्ली सेंटर में है, तो कहेंगे सदा सुखलाल कहाँ के निवासी थे? सदैव सुखी रहता है जो दिल्ली का शासक बन जाता है। तो यहाँ दिल्ली आप अपने विकल्प में लगा लें कि दिल्ली जो है सदा सुखलाल का निवास स्थान है दिल्ली। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। इसी तरह से आनंदित होकर पढ़ते रहिए, जिससे एक एक प्रश्न याद हो जाएगा। आशा है कि ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए। अभी तक हमने जितनी भी परीक्षाओं के लिए सेट दिए हैं वह उन परीक्षाओं में अच्छे खासे संख्या में आते हैं। यह मेरा बड़प्पन नहीं है, यह अनुभव से बात करते हैं। Hindipedia में दिया गया प्रश्न अनुभव के आधार पर होता है और अनुभव प्रायः सही हो जाता है। हिंदी गद्य का सूत्रपात कब से माना गया है, यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। हिंदी गद्य का सूत्रपात कब से माना गया? 1900 ईस्वी से, 1850 ईस्वी से, 1800 ईस्वी से, 1920 ईस्वी से। अब हिंदी गद्य का प्रारंभ कब से माना गया है? आप इन प्रश्नों को देख पा रहे हैं। इन प्रश्नों में चार विकल्प दिए गए हैं। इसमें जो डेट दी गई है, हिंदी गद्य का प्रारंभ कब से माना गया है। तो आप अगर इन प्रश्नों को देखें, सदा सुखलाल के बाद जो प्रश्न आता है हिंदी गद्य का प्रारंभ, तीन विकल्प हैं जो इन तीन विकल्पों में से 1800 ईस्वी आपका सही होता है। जब फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई, जॉन गिलक्राइस्ट ने इसकी स्थापना की। यहाँ से जो गद्यकाल का आरंभ माना जाता है, स विकल्प सही है, स विकल्प आपका सही है। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यह है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी गद्य के प्रवर्तकों में इनमें से किसे स्थान दिया है? गद्य के प्रवर्तक, अगर गद्य का प्रवर्तक माना जाए इसमें किसे स्थान दिया है, तो गद्य का प्रवर्तक जो रामचंद्र शुक्ल ने माना है, सदा सुखलाल जी को माना है, इंशाअल्लाह को खा को नहीं माना है, भारतेंदु को नहीं माना है, श्रद्धाराम फुल्लौरी को भी नहीं माना है। यहाँ जो उन्होंने गद्य का प्रवर्तक माना है, तो ब विकल्प आप लगा लीजिए, ब विकल्प सदा सुखलाल जी को मानते हैं। इसी तरह से आज के अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ गया है, सर सैयद अहमद खां की भाषा नीति का विरोध हिंदी के किस लेखक ने पुरजोर ढंग से किया?
राजा लक्ष्मण सिंह ने, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, सदा सुखलाल ने, शिव प्रसाद सितारे हिंद ने, तो सर सैयद अहमद खां। ये शब्द जैसे ही आए आप समझ लीजिए कि बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया है। तो सर सैयद अहमद खां की भाषा नीति का विरोध हिंदी के विषय लेखक ने पुरजोर ढंग से किया है किया है। यह किसकी, किससे संबंधित है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित है। यह भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित है। ब विकल्प आपका सही हो रहा है। इसी तरह से आज के अगले प्रश्न पर चलते हैं। राजा भोज का सपना पुस्तक के लेखक कौन है? राजा भोज का सपना पुस्तक के लेखक कौन है? शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं, लाला श्रीनिवास दास जी हैं, इंशाअल्लाह खां जी हैं, राजा लक्ष्मण सिंह हैं। यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने आ गया है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं, राजा भोज का सपना। अगला प्रश्न जो बहुत ही महत्वपूर्ण आ गया है, इतिहास तिमिर नाशक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? भारतेंदु है, बालकृष्णा भट्ट है, प्रताप नारायण मिश्रा है, शिव प्रसाद सितारे हिंद है। इतिहास तिमिर नाशक की जब बात की जाए तो तुरंत आप समझ लीजिए कि तिमिर क्या करता है, अंधकार को दूर भगाता है। तो सितारे कौन भगाते हैं अंधकार को दूर? सितारे भगाते हैं। तो सितारे कैसे भगाएंगे? शिव के प्रसाद से भगाएंगे। तो शिव प्रसाद सितारे हिंद इतिहास तिमिर नाशक के रचनाकार हैं। इतिहास तिमिर नाशक के रचनाकार शिव प्रसाद सितारे हिंद जी हैं। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न आज हमारे सामने जो आ गया है, मानव धर्म सार पुस्तक के रचयिता का नाम बताइए। यह ऐसी रचना है जो आने की संभावना है, क्योंकि एक रचना ऐसी दी जाती है जिसको हम कम पढ़ते हैं। यह कम पढ़ने वाली रचनाओं में है मानव धर्मसार। शायद आपके लिए भी यह प्रश्न नया हो, इसलिए इस प्रश्न को जरूर देखेंगे। मानव धर्मसार किसकी रचना है? यहाँ चार नाम दिए गए हैं, राजा लक्ष्मण सिंह, शिव प्रसाद सितारे हिंद, बालकृष्ण भट्ट, अध्यापक पूर्ण सिंह। इन चार रचनाकारों में ब विकल्प अपना लगा लीजिए, ब विकल्प सही कर लीजिए। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद मानव धर्मसार पुस्तक के रचयिता हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हमारे मत में हिंदी और उर्दू दो बोली न्यारी न्यारी हैं, यह कथन किस लेखक का है? सर सैयद अहमद खां का, राजा लक्ष्मण सिंह का, सितारे हिंद का, इंसा अल्लाह खां का। तो हमारे मत में जब मत की बात की जाए तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे, मत कौन करता था? मत राम से लक्ष्मण जी करते थे। लक्ष्मण जी हर समय राम जी से मत करते थे कि ये कैसे है, ये क्या है। तो लक्ष्मण सिंह यहाँ से ही कर लीजिए। हमारे मत में हिंदू और उर्दू दो बोली प्यार, प्यारी न्यारी न्यारी हैं। यह कथन किसका है? यह कथन राजा लक्ष्मण सिंह का है। वह विकल्प आपका सही हो गया। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का है, पंजाब में उर्दू का विरोध करने वाले और हिंदी के समर्थक विद्वान कौन थे? पंजाब में उर्दू का विरोध करने वाले और हिंदी के समर्थक कवि कौन थे? तो इस तरह से आप देखें, यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं, लाला लाजपत राय, नवीन चंद्र राय, श्रद्धाराम फुल्लौरी, गुरु गोविंद सिंह। यहाँ चार जो विकल्प दिए गए हैं पंजाब में, इसका सही विकल्प आपको मिल गया है। आप सही विकल्प लगा सकते हैं, वह विकल्प को सही कर सकते हैं। नवीन चंद्र राय को आप अच्छे से लगा सकते हैं, याद रख सकते हैं। यह अगला प्रश्न चलते हैं आज के और मज़ेदार प्रश्न जो हैं, फ्रेडरिक पिंकाट भारत में किस भाषा के समर्थक थे? अब यह एक ऐसा प्रश्न है जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र से संबंधित होता है। ऐसे लगता है कि ये कहीं पाश्चात्य भाषा से आया हुआ है। तो इस पाश्चात्य भाषा का यह प्रश्न हिंदी के समर्थक थे, उर्दू के समर्थक थे, अंग्रेजी के समर्थक थे, संस्कृत के समर्थक थे। फ्रेडरिक पिंकाट भारत में किस भाषा के समर्थक थे? बहुत मज़ेदार प्रश्न है। यहाँ आप जो सोच रहे होंगे वह नहीं होने वाला है, सही होने वाला है। अ हिंदी के समर्थक थे, फ्रेडरिक पिंकाट हिंदी के समर्थक थे। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज बहुत मज़ेदार प्रश्न है हमारे सामने, भारतेंदु युग की समय सीमा इनमें से क्या है? तो अगला प्रश्न कितना अच्छा है, मज़ेदार है। भारतेंदु युग की समय सीमा क्या है? समय सीमा पढ़ लीजिए, 1918 से 1936 ईस्वी, और अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ ईस्वी, उन्नीस सौ उन्नीस सौ से उन्नीस सौ अठारह ईस्वी या 1800 से 1850 ईस्वी। तो इसमें सही विकल्प आपके सामने आ गया है। भारतेंदु युग की समय सीमा जो आधुनिक युग की शुरुआत मानी गई है तब से मान लेते हैं अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से 1900 ईस्वी। तो आप सही विकल्प कर लेंगे अठारह सौ सत्तावन ईस्वी से उन्नीस ईस्वी, उन्नीस सौ ईस्वी, इस तरह से 1900 ईस्वी। यह विकल्प आपका सही हो गया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारतेंदु जी का जीवन काल कुल कितने वर्ष का था? बहुत अच्छा प्रश्न है। अगर आधुनिक काल की बात करते हैं तो भारतेंदु का नाम आप जरूर लेंगे। तो आधुनिक काल में भारतेंदु का नाम जब हम लेते हैं तो उनका जीवन वर्ष कितने वर्ष का था? तो आप देख पा रहे हैं तीस वर्ष का था, अड़तीस वर्ष का था, चालीस वर्ष का था, और 35 वर्ष का था। आप यहाँ एक ट्रिक भी यूज कर सकते हैं। ट्रिक क्या है? ट्रिक पे ध्यान देना है कि जब 30, 38, 40 और 35 एक क्रम में बढ़ते हुए सन को लिखा गया हो और फिर अपोजिट लौट आया गया हो तो वही विकल्प सही हो जाता है। इस तरह से यहाँ आपको द विकल्प सही कर लेना है, 35 वर्ष। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आज का अगला प्रश्न जो है, इनमें से पंडिताऊपन किस लेखक की भाषा में शुक्ल जी ने माना है? इनमें से पंडिताऊपन किस लेखक की भाषा में शुक्ल जी ने माना है? चार लेखक हैं, सदल मिश्र हैं, इंशाअल्लाह खां हैं, सदा सुखलाल हैं, लल्लू लाल हैं। तो चार लेखक जो हैं इनमें से सदा सुखलाल की भाषा में पंडिताऊपन शुक्ल जी मानते हैं। सदा सुखलाल की भाषा में पंडिताऊपन शुक्ल जी मानते हैं। स विकल्प आपका सही हो गया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, यह पंक्ति किस कवि की है? तो यहाँ पर चार पंक्तियां दी गई हैं। मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र, माखनलाल चतुर्वेदी, प्रताप नारायण मिश्र। ये पंक्तियां जो है निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, यह किस लेखक की है? तो सही लेखक का नाम आप लिख लीजिए। यह बहुत ही चर्चित पंक्ति है जो आपके रेलवे स्टेशनों पर, बस स्टैंड पर या ऐसे सार्वजनिक स्थलों पर लिखे भी होते हैं, स्कूलों में लिखे होते हैं। आप इसको याद रखिए, यह पंक्ति बहुत पूछी जाती है। तो वह विकल्प आप सही कर लीजिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इस तरह से अगला प्रश्न है, हमारा उत्तम भारत देश नामक कविता किसकी रचना है? यह पंक्ति भी बहुत ही प्रसिद्ध है, हमारा उत्तम भारत देश। यह जो रचना है राधा चरण गोस्वामी, राधा कृष्ण दास, बनारसी नारायण चौधरी, भारतेंदु। तो यहाँ पर अ विकल्प आपका सही हो गया। अ विकल्प जैसे सही करेंगे तो आपका उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। भारत भारती के रचयिता कवि कौन है? महावीर प्रसाद द्विवेदी, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध, मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारत भारती के रचनाकार की बात अब कर रहे हैं तो भारत भारती जैसे ही आए, भारत के भारती कौन थे? मैथिली शरण गुप्त। बिल्कुल सही उत्तर आप लगा रहे हैं, मैथिली शरण गुप्त जी भारत भारती के रचनाकार हैं। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। नव भक्तमाल के रचयिता कौन है? जो अभी हम बात कर रहे थे कि रचनाएं जो है एक जैसी होती हैं, उसके रचनाकार अलग हो जाते हैं। अभी आपने भक्तमाल नाभादास का पढ़ा होगा, यहाँ नव भक्तमाल की बात की जा रही है। तो नाभादास के ध्यान में आप इसको गलत कर सकते हैं, इसलिए हमेशा याद रखिए रचनाओं को और प्रश्नों को ध्यान से पढ़ना है। ध्यान से पढ़ने के बाद तब सोचना है। यहाँ देखिए विकल्प स में नाभादास भी दिया गया है। नौ भक्तमाल देखते ही आप नाभादास लगा देंगे और आपका उत्तर गलत हो जाएगा। तो गलत उत्तर से बचने के लिए प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है, फिर उस पर विचार करना है कि यह क्यों ऐसा है। तो सही विकल्प आपका हो जाएगा यहाँ द विकल्प, राधा चरण गोस्वामी का नौ भक्तमाल है और भक्तमाल नाभादास का। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जो विषया संतंत जी ताही मूढ़ लपटाए। जो संत लोग होते हैं जिस चीज को छोड़ देते हैं वही मूर्ख लोग अपने साथ लगा लेते हैं। जो नर डारत वमन कर स्वान स्वाद सौ खायत। इसका उदाहरण भी दिया है, जो हम वमन कर देते हैं स्वान कुत्ता वही स्वाद से खाता है। यह दोहा किस कवि का है? कबीर का, भारतेंदु का, तुलसी का, राधा कृष्ण दास का। तो इस तरह से आप अगर देखें तो ये सही विकल्प है राधा कृष्ण दास। चौथा विकल्प आप लगा सकते हैं जो आपका सही विकल्प है राधा कृष्ण दास, द विकल्प सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित था? अब यहाँ भारतेंदु युग का वह कवि बताना है जो पुष्टि मार्ग में दीक्षित था। तो पुष्टि मार्ग में दीक्षित भारतेंदु युग के कवि हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र ये पुष्टि मार्गी थे, पुष्टि मार्ग में दीक्षित थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला प्रश्न आ गया है, इनमें से कौन सी प्रवृत्ति भारतेंदु युग की नहीं है? भक्ति भावना, प्रकृति चित्रण, इतिवृत्तात्मकता, श्रृंगारिकता। इसमें से भारतेंदु युग की जो नहीं मानी गई है इसको पूछा गया है। तो इनमें से भारतेंदु युग की प्रवृत्ति नहीं है, तो जो नहीं है वह है इतिवृत्तात्मकता। जो नहीं है वह विकल्प आपका है इतिवृत्तात्मकता, स विकल्प सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं जो अलंकारों में बहुत पूछा जाता है, तरन तनुजा तट तमाल तरवर बहु छाए। यह अनुप्रास का गजब का उदाहरण दिया जाता है। तो अनुप्रास का उदाहरण दिया जाता है, लेकिन यह पंक्ति किस रचनाकार की है यह भी आप जान लीजिए। यह कहीं न कहीं आएगा, यह अलंकार में आएगा या तो रचनाकार में आएगा। पंक्ति किसकी है यह पूछा गया है। इस दर्जे से यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र का है, इसे भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ही कहा है, तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, इस तरह से आप यहाँ पर यह विकल्प लगा सकते हैं अ। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी प्रवृत्ति भारतेंदु काल की है? भाषा में लाक्षणिकता, समस्या पूर्ति, इतिवृत्तात्मकता, संस्कृत वर्ण वृत्तों का प्रयोग। भारतेंदु काल की है। इनमें से कौन सी प्रवृत्ति जो है भारतेंदु काल की है? यहाँ पूछा गया प्रवृत्ति भारतेंदु काल की कौन सी है, तो इतिवृत्तात्मकता भारतेंदु काल की प्रवृत्ति जो है मानी गई है भारतेंदु काल की प्रवृत्ति। तो आप उसको ध्यान से देखेंगे तो भारतेंदु काल की इसमें जो प्रवृत्ति है वह ब प्रवृत्ति है, ब समस्या पूर्ति। सही विकल्प आपके सामने आ गया है समस्या पूर्ति। हम प्रश्नों पर इसलिए रुक कर चलते हैं कि आपको प्रश्न समझने में समय लगे और प्रश्न अच्छे से समझकर आप कर पाएं। यही अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का है, यह ब्यारी तबे बदलेगी कछु पपीहा जब पूछी है पीयू कहाँ। तो यह पंक्ति किस कवि की है? अब इस तरह की यह बयार तबई बदलेगी, तो तबई बदलेगी, बयार बदलेगी। अगर प्रकृति की बात की जाए तो आधुनिक काल में प्रकृति की बात करने वाले सर्वप्रसिद्ध कवि हैं प्रताप नारायण मिश्र जी। तो आपको सही विकल्प लगा लेना है। बयार की बात, प्रकृति की बात जब करते हैं प्रताप नारायण मिश्र जी। आगे का प्रश्न है, अगला प्रश्न आज का आ गया है, समस्या पुत्र पूर्ति सर्वस्व नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? समस्या पूर्ति सर्वस्व नामक ग्रंथ के लेखक अगर जब पूछा जाए तो समस्या पूर्ति सर्वस्व, जब सर्वस्व की बात करें तो अंबिका दत्त व्यास, व्यास जी सर्वस्व हैं, तो व्यास जी को याद करिए तो समस्या पूर्ति हो जाएगी। तो आपका समस्या पूर्ति अंबिका दत्त व्यास, सब विकल्प आपका सही है। इसी तरह से अगली रचना आज की है। अगला प्रश्न है, शकुंतला नाटक के रचयिता इनमें से कौन है? शकुंतला नाटक जब पूछा जाए तो तुरंत आपको बताना है कि कौन है। तो शकुंतला नाटक लिखा है राजा लक्ष्मण सिंह ने। राजा लक्ष्मण सिंह, वह विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगला प्रश्न है, नीति विनोद के रचयिता का नाम क्या है? गोविंद गिल्ला भाई, राधा चरण गोस्वामी, भारतेंदु, अंबिका दत्त व्यास। अब नीति विनोद, नीति भी है और विनोद भी है, तो यहाँ पर तुरंत आपको विकल्प पकड़ना है। गोविंद गिल्ला भाई जी नीति विनोद के रचयिता हैं।
गोविंद गिल्ला भाई नीति विनोद के रचयिता माने गए हैं। अगला प्रश्न है, वे प्राचीन और नवीन का योग इस ढंग से करते थे कि कहीं से जोड़ नहीं जान पड़ता था। भारतेंदु युग के कवियों के विषय में यह टिप्पणी किसकी है? रामविलास शर्मा की, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की, डॉक्टर नागेंद्र की, हजारी प्रसाद द्विवेदी की। अब यहाँ वे प्राचीन की बात जब की जाए तो तुरंत आप बताएंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ऐसी बातें की हैं। ब विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आज का है, भारत बारहमासा के रचयिता इनमें से कौन है? अब भारत बारहमासा ऐसी रचना है जो कई बार परीक्षाओं में पूछी गई है। भारत बारहमासा के रचयिता जो माने गए हैं राधा कृष्ण दास जी माने गए हैं। अगला प्रश्न है, जगन्नाथ दास रत्नाकर के काव्य गुरु इनमें से कौन थे? जगन्नाथ दास रत्नाकर के काव्य गुरु इनमें से कौन थे? नवनीत चतुर्वेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, रामकृष्ण वर्मा और हरिऔध। तो जगन्नाथ दास रत्नाकर के काव्य गुरु की बात जब की जाए तो तुरंत आप बताएंगे काव्य गुरु नवनीत चतुर्वेदी जी थे। तो अ विकल्प आपका सही हो जाएगा। अ विकल्प यहाँ आप सही कर सकते हैं। इसी तरह से अगला प्रश्न आया, मध्य प्रदेश की विजय राघवगढ़ रियासत के राजकुमार इनमें से कौन थे? मध्य प्रदेश की विजय विजय राघवगढ़ रियासत के राजकुमार प्रताप नारायण मिश्र जी, अंबिका दत्त व्यास जी, ठाकुर जगमोहन सिंह, नवनीत चतुर्वेदी। तो मध्य प्रदेश की जब बात की जाए तुरंत आप कहेंगे डा ठाकुर जगमोहन सिंह राघवगढ़ रियासत के राजकुमार थे, ठाकुर जगमोहन सिंह। तो इस तरह से रियासत के मालिक ठाकुर ही होते थे, इतना ध्यान रखेंगे तो उत्तर गलत नहीं होगा। अगला प्रश्न है, हो हो होरी किसकी काव्यकृति है? अंबिका दत्त व्यास की, जगमोहन सिंह की, राधा कृष्ण दास की, नवनीत चतुर्वेदी की। हो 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 होरी, अब यहाँ हो हो होरी किसकी रचना है? तो अंबिका दत्त व्यास की रचना हो हो होरी है, अंबिका दत्त व्यास की रचना है। इसी तरह से अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, लोकोक्ति शतक के रचयिता कवि कौन है? यह रचना इसलिए पूछी जा सकती है, इसमें लोकोक्ति शब्द लगा है, मुहावरे और लोकोक्तियां आप पढ़ते हैं, लेकिन उसी नाम से, लोकोक्ति नाम से रचयिता है और लोकोक्ति शतक के रचयिता कौन है यह पूछा गया है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर जी हैं, मतिराम जी हैं। यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं लोकोक्ति शतक के लिए। तो यहाँ लोकोक्ति शतक की बात जब की जाए तो प्रताप नारायण मिश्र जी सही विकल्प आपका हो जाएगा। तो आपका अ विकल्प सही हो गया, प्रताप नारायण मिश्र जी। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, कानपुर के रसिक समाज से किस कवि का संबंध था? भारतेंदु का, अंबिका दत्त व्यास का, प्रताप नारायण मिश्र का, राधा कृष्ण दास का। यहाँ पर कानपुर से संबंधित यह प्रश्न पूछा गया है, तो कानपुर के रसिक समाज से किस कवि का संबंध था? तो कानपुर के रसिक समाज से प्रताप नारायण मिश्र का संबंध था। आपका स विकल्प सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, ऋतु संहार एवं मेघदूत का ब्रजभाषा काव्य में किसने अनुवाद किया? ऋतु संहार का इस तरह से आप देखेंगे तो जगमोहन सिंह ने इसका किया था, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने नहीं किया, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नहीं किया, हरियोध अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध ने नहीं किया, इसको ठाकुर जगमोहन सिंह ने किया है, जो रायगढ़ रियासत के राजकुमार थे। रायगढ़ रियासत मध्य प्रदेश के रायगढ़ रियासत के राजकुमार थे। अगली रचना आज की जो है, नागरी नीरद नामक साप्ताहिक पत्र के संपादक कौन थे? नागरी नीरद जो है कई बार परीक्षाओं में पूछी गई है, इसको बड़े ध्यान से आप रखेंगे तो बद्री नारायण चौधरी जी इसके संपादक माने जाते हैं। द विकल्प आपका सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, हिंदी नव जागरण को हिंदू जात का नव जागरण किस आलोचक ने माना है? डॉक्टर नगेंद्र ने, डॉक्टर रामविलास शर्मा ने, डॉक्टर नामवर सिंह ने, आचार्य शुक्ल ने। हिंदी नवजागरण, यहाँ आप देख रहे हैं ध्यान से, हिंदी नवजागरण की बात की जा रही तो डॉक्टर रामविलास शर्मा जी सही हो जाएंगे। हिंदी नवजागरण जब भी कुछ कहा जाए तो डॉक्टर रामविलास शर्मा को याद करना है और सही विकल्प आपको लगा देना है। इसी तरह से अगला प्रश्न आज का जो है, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कुल कितने काव्य कृतियों का सृजन किया है? हरिश्चंद्र ने कुल कितने काव्य कृतियों का सृजन किया, कितनी काव्य कृतियां लिखी हैं? साठ हैं, पैंसठ हैं, सत्तर हैं, पचहत्तर हैं। यहाँ आप देख रहे हैं क्रम में बढ़ता हुआ है, साठ के बाद पैंसठ, पैंसठ के बाद सत्तर, सत्तर के बाद पचहत्तर, तो क्रम टूटा नहीं। जब क्रम टूटे नहीं तो तीसरा सही हो जाता है। यह भी ट्रिक आप अपने पास रखिएगा, कभी परीक्षा में काम आ जाएगी। चार विकल्प हों, एक क्रम से सारी रचनाएं दी गई हो, एक क्रम से सारे वर्ष लिखे गए हों, तो आप समझ लीजिए कि तीसरा विकल्प सही है। तो सब विकल्प आप यहाँ सही कर सकते हैं। सत्तर कृतियों की काव्य कृतियों का वर्णन उन्होंने सृजन किया है। आज का अंतिम प्रश्न है, कौन सी कौन सा हिंदी कवि अब्र उपनाम से उर्दू में कविता लिखता था? अब्र उपनाम से उर्दू में कविता लिखने वाला कौन सा कवि था अब्र उपनाम से? यहाँ चार कवि के नाम दिए गए हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र दिया गया है, श्रीधर पाठक दिया गया है, अंबिका दत्त व्यास दिया गया, प्रेम घन दिया गया है। तो आपको द विकल्प सही कर लेना है। प्रेम घन अब्र उपनाम से उर्दू में कविता लिखते थे, अब्र उपनाम से उर्दू में कविता लिखते थे। तो आज की प्रश्नोत्तरी यहीं तक। आपको प्रश्नोत्तरी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों को वीडियो में शेयर करें, लाइक करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज के प्रश्नोत्तरी कैसी लगी। जय हिंद, जय भारत।